एए एए वाट्सप गाईज तो वेलकम बैक तो दी माइन क्रफ्ट सर ओल सीरीज का पार्ट टू तो हमने पिछले एपिसोड में देखा कि हमने एक डेजर्ट टेमपल को एकस्प्लोर किया एक डेजर्ट विलेज को एकस्प्लोर किया और आज का हमारे तारगेटे एक हमारे खुद के लिए घर बनाना फार्म बनाना और बागी की सब चीज़े करना जैसे की डायमंड डूड़न और यह सब तो चीज़ा में करने हैं तो चलो सबसे पर एपिसोड को स्टार्ट करते हैं हमारे स्टाइल में तो चलो हमें यहां पर आया हूँ क्योंकि मुझे आयरन सकते हैं क्योंकि पता नहीं चलता हमको बारिश के वज़े से राथ है यह दिन है तो आगे जाके और एक्स्प्लोर करने क्योंकि हमें आयरन के ज़र होते हैं हमें एक आर्मर बनाना है तो यह दुखों नहीं आपके कितने आच्छे रैबिट से और फाइनली आयरन मिल चुक है और इसको बाद में फिकें कि तो आभी रात हो रहे तो हम सबसे पहले सो जाएंगे और आगे के लिए बढ़ेंगे तो मोर्निंग होने के बाद मैं सीधा आगे जाता हो और तभी मुझे और एक डेजर्ट टेमपल मिल जाते हैं हमारा इस सीरिस का दूसरा डेजर्ट टेम नैंगे और यह सब करेंगे तो जोल्बी के जलदी नीचे जाते हों TNT और हो सब भी तोड़ेंगे और हमें लूड भी करने माति हैं नीचे जाते नीचे जाते हैं तो कि फ्ली ox कर देंगे तो हमारे पास बहुत सारा कचरा पड़ा है तो हमें यह उठा नहीं सकते तो यह सब क्लीन करता हूँ और आपको बाद में मिलता हूँ तो फाइनली सब कचरा फेकने के बाद हम चेस फ्लूट करने लगते ओ भाई गोल्डन एपल और गोल्ड की इंगोट्स वाई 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 और कुछ बोन्स जिसको हम डॉक को टेम कर सकते तो चलो भाई सबसे पहले जगा करते फिर से हमारे पास पूरा कचरा कचरा बोर चुका है ओ भाई गोल्डन एपल नीचे गलती से गिर गया मेरे से इसको भी हम कलेट करें साथ पूरे के पूरे साथ और होर सार्मर भी मिल चुका है एक गोल्ड कहा में तो बोन्स वरी सब चीज ले रहेंगे सेकेंड चेस देखेंगे तो यहां पे भी कुछ ने कचरा सामाने सिर्फ पे गन पाउडर है जो क्या चीज़ है पीसरी चेट में देखते है यहां पे भ अगे साथ और मुझे यार विलेज मिल जाता है वैस्थ सोने रगता थो कु teaklete मुझे बहुत ही खुशी हो रही के रहे हैं तो फाइनली मॉर्निंग के लिए आप इस विलेज को लूटने चलते और फटाफट लूटेंगे और यसी जगण उन्डेंगे जहापे आम घर बना सके तो यह हेबे और यह सब इंपोर्डन चीज़े खाने के रिए जिससे आम बेड़ बना सकते तो यह आमारे सारोल के लिए इंपोर्डन तो यह तो लेना ही पड़ेगा और आगे जाते और आपे यह बहुती बड़ा विलेज था तो यह देखो आगे क्या कैमारा पड़ा है यह पूरा बहुती घना डेजर्ट दे जिसके मुझे आपे घर बनाना तो मुश्किल होगा क्योंकि आपे प्लांट्स और यह सब कम चीज़ें उपती है तो चोलो इस विलेज को में एक्स्प्लोर करते हूं यह सब फॉस्ट पॉर्वड करके तो हम एक आइलेंड ढूंड रहे थे और आगे जा रहे थे तो मुझे आप आनी मेर गोल्ड की इन्नेट मिल जाते तो में इनको फटाफट फटाफट कल सब चीज़ें तो फटाफट इस सब चीज़ों को कलेट कर जाता हूं और आपको यह भी फास्ट फारवर्वर्ड कर दूंगा चाहँ तो वहां पर बहुत सारा मतलब बहुत सारा गोल्ड करने के बाद हम आगे एक्सप्लोरिंग के दरफ निकल जाते तो मैं तो शॉक था हैं कि इतने हासाणी से मुझे गोल्ड मिल रहा था कि जैसे के कूई खाने की चीज़ मिल रहे तो हम आगे बढ़ते और फिर एक तो फाइनली कई घंटे गूमने के बाद हमें फाइनल एक रूंड पोर्टल मिल जाता है तो हम मुझे चेश्ट दिखाए नहीं दे रही तो मैं तोड़ा पैनिक हो जाता हूँ पर आगे जाते ही मुझे एक चेश्ट मिलती है जिससे मैं खुश हो जाता हूँ और आप देखो कि मैं एक शेडरस अपले कि आप देखा होगा अगर आपको इस ऑच्चे लगे तो कमेंट करना कि है आपको आच्छ लगे तो मैं इसको सीधा एक बोन खेला के टेम कर जेता हूँ और उसके आगी और एक डॉक था तो मैं इसको भी ये थोड़ा गुसा था बुर्जे लाकर ये टेम नहीं होगा तो इसको मैं फटाफट फटाफट फीडिंग करने के शोच दा हूँ तो टेम के उबर दबा तो इसने लग बक्तीन बोन कर ये भी हमारे दोस्त बन जुका है तो इन दोना का नामाचे होगा मोटू और पथलू तो उस नाम के बार में बात में डिस्कस करेंगे तो गूड नाइट यहां पर हमारी मायं कौक्ट कि एक और रात खत Fantastic हो जाता है ऐक्सप्लोरिंग की था टाइम पर और हमारे डॉक्स हमारे साथ ही रहते यहां पर हम फॉर्स्ट हैप मतलब फॉर्स्ट गहर बनाएँगे सबसे पहले हम गोल्ड को समेल्ट रखने हो जर रखते थे और रात हो रहे हैं तो सबसे पहले सो जाएंगे देखोना अकलाउड़्स कितने अची लगरे है मतलब मैंने एक सबसे अच्छा से शेडर डाूर के है ड़िससे ए माइनचरफ्ट रियालिस्टिक लग रही है हमको आयरनी बोल रवीट का फार्म तो चलो स्टिक्स बना लेते हैं सबसे पहले स्टिक्स से बनाने के बाद हमें ये भी बनाने पढ़ेगे एक एक्स तो फाइनल ये देखो हमने आयरन के एक्स ले लिए क्योंकि जिससे काम जल्दी के जल्दी हो जाएंगा और हम एक दो स्टैक तो लगी जाएंगा वूड का तो चलो देखते हैं ओक लॉग और ये सब चीज़े हैं ना आमर पास चारी है जिससे कूछ काम नी होने वाला तो जाते हैं सबसे पहले ट्री कटिंग के लिए जुसको मैं फॉस्ट वारोड कर देता हूँ तो मैं वूड लखने के लिए चेस्ट बनाने की प्लान करता हूँ तो फाइनली मैंने दो चेस्ट बना लिए जिसको यहाँ पर मैं जुएंट कर देता हूँ और यहाँ पर हमने जितना वूड लाए वो रख देते 17 वूड और एक स्टैक वूड लाए जिसके अंदर हमें दो सेपलिंग में मिली है और हमारा आयरन की पेकस की पेकसी बोल रहो एकस की आधी हेल्थ जा चुकी है तो चलो सबसे पहला हमारा काम चालू करते है फार्म बनाने का जो कि हमारा नॉर्मल फार्म बनेंगा बाद में इसको आउटमेटिक भी कब बनाएंगे आगले कुछ इपिसोड में और थर्ड इपिसोड के बार में आपको एक बता देता हूँ कि हम थर्ड इपिसोड में डायमंड माइनिंग के लिए जाने वाले जिसको आपको एक ट्रिक भी बताऊंगे डायमंड कैसे माइन करेंगे ज्यादा की ज्यादा तो हमारा फाम 50% तो रेडी हो चुका है बस पानी डालना बागी है तो जिसको मैं डाल रहा हुआ भी तो यहापे तीन खड़े बनाऊंगा जिसके अंदर हम पानी डालेंगे क्योंकि किसी क्रॉप को पानी ना बचे इसके लिए हम बहुत ज्यादा पानी डालेंगे तो पर भी पानी डालती है और यहापे और एक होल बनाएंगे जिसके अंदर वाटर डालेंगे मतलब पानी तो चलो यह सब करेंगे और आपको सीधा फाम बनाने के बाद मिलता हूँ तो पूरे दिन के मेहनत के बाद फाइनली हमारा फाम पूरी तरह से तैयर हो चका है बस फेंस गेट लगाना बाकी है जिसको मैं आगे जाके लगा लूँगा और हमारे देको नडॉग कितना अच्छा पैरा दे रहे हमारे सामान पे तो फाइनली एक मेहनत के दिन खतम हो ज लिए बहुत सारे मतलब बहुत सारे वोड कटकर के लाए मैंने और जगा भी कर लेंगे घरबानन के लिए तो मैंने सोचा कि आओ इख ट्री हौस बनेंगे तो फाइनली मर गया तो उसको मारने के बाद मैं आमारे घर के लिए लक्रेश जाता हूँ काम पे तो इस घर को मैं पूरा बनाते दिखांगो तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो आपको घर का प्रिपरेशन पूरा फास्ट फारोड करके दिखाता हूँ अगर आपको वीडिया अच्छिल गिरितो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना और पार्ट फ्री भी बहुत इंट्रेस्टिंग होने वालाव और ये जलती डालने वालाव में आमारे चानल पे हुत है कût सब्सक्राइब लगे लेका पूरी फोसल को काटेंगे तो पादा की लोग जिसके हमाँ बहुत ही कुश्यों और हमारे घर ही बन जुका है जिसके लिए में बहुत मतल्व बहुती कुशुँ तो इसको पूरा निकालके फिरसे बीज लगा देंगे और आगली एपिसोड में आपको इदेख सकते मेरे पा 64 डायमंड्स है और ये मेने पूरा सिर्फ चार गंडे में निकाले चार गंडे में ये सब मेरे डायमंड्स एक पूरा एपिसोड में आपको बताऊंगे कि मेने डायमंड मायनिक केसी की और आप भी केसी कर सकते और मेरे तरह 64 मतलब 64 से भी जादा डायमंड्स निकाल सकते केव ये मेरे ट्रिप से तो आगले वीडो देखना ना भूलनो और ये वीडियो को भी लाइक शेर और सब्सक्र सेलो ये फाइनली एक दो जगाई बचे सीड लगने के लिए हां तो इसको प्लांड कर देता और आपको सीधा हमारा घर दिका देताओ डेंटेडें तो गाइस ये देखको हमारा ट्री हाउस आपको आगे जाके दिखतो देखको कितना कूल और आसम लग रहाए उपर जाके सब्सक्राइब करने आले तो नोटिफिकेशन आन करना भूलना मत थैंक्स फ़र वाच्चिंग बाइबाई